राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि akhand jyot जलाने के लिए हम लंबी बाती कैसे बनाते हैं। तो कलावे से एक बाती हम बना के दिखाएंगे और एक रुई से हम बाती बना के दिखाएंगे। तो पहले रुई की बाती हम बनाते हैं। तो देखिए आप इस तरह की लंबी जो रुई आती है ना वो ले लीजिए, मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से आपको मिल जाएगी। अब इसके ऊपर की एक परत हम उतार लेंगे। तो देखिए बिल्कुल पतली सी हमें एक परत उतार लेनी है और ये परत हमें एक हाथ लंबी उतारनी है। तो देखिए इस तरह की परत हम उतार लेंगे और इसको बीच से हम दो हिस्से कर देंगे इस परत के। अब देखिए इसको हम पतला सा ही हमें हिस्सा करना है, ज्यादा मोटा नहीं, आपको दिख रहा होगा इतनी चौड़ाई आप ले लीजिए और इसको इस तरह से हम बट देंगे, यानी इस तरह से बल लगाएंगे। जैसे हम नॉर्मल जो बत्ती बनाते हैं ना दिए की, बिल्कुल उसी तरह से हम इसको हल्का हल्का सा बट देंगे। तो इस तरह से पूरी बाती को हमें बट देना है और एक हाथ लंबी हमें बाती जरूर लेनी है, ये आप ध्यान रखिए। उसके बाद देखिए दोबारा हम इसको थोड़ा और अच्छे से बटेंगे। तो इस तरह से हम एक लंबी सी बाती बना लेंगे। एक हाथ लंबी हमने बाती बना ली है और इसी तरह की हमें दो बातियां बनानी है। तो देखिए दो बाती हमने बना ली है। अब हम क्या करेंगे, दोनों बातियों के सिरे को हम पकड़ेंगे और ये एक सिरा हम किसी और को पकड़ा देंगे, किसी और की हेल्प भी हमें इसमें चाहिए होगी। तो आप किसी को भी ये देखिए इस तरह से पकड़ा दे और उसके बाद दूसरे सिरे पर आप बटना शुरू कर दे। तो जैसे बाती बनाते हैं ना, इस तरह से बल लगाएंगे हम इस पर, तो इस तरह से हम इसको बटना शुरू कर देंगे। और जो ये बातियां बनाएंगे ना दो, तो हम ये पतली पतली बनाएंगे, बहुत मोटी हमें नहीं बनानी है, क्योंकि दोनों बातियां जब मिलेंगी तो अपने आप ही एक मोटी बाती बन जाएगी akhand jyot के लिए। तो देखिए अच्छे से आप जितना बल इसमें जा सकता है उतने बल आप इसमें लगाएं। उसके बाद इस तरह से इसको सीधा कर लें और दोनों सिरों को आप देखिए इस तरह से आप सीधा कर लीजिए और इसके सारे बल आप ठीक कर दीजिए। तो इस तरह से देखिए थोड़ा सा हम इसे खींचेंगे और इस तरह से हमारी बाती बनकर तैयार हो जाएगी। ये बाती पूरे नौ दिन तक हम नवरात्रों में जला सकते हैं। बहुत अच्छे से ये बाती जलती है और इसको देखिए कैसे जलाया जाता है। ऊपर के सिरे से आप इसको गोल कर लें, जब भी आप इसको जलाएंगे ना तो इसको ऊपर से देखिए इधर की तरफ से हम इस तरह से गोल कर लेंगे और उसके बाद हम इसको दिए में रखेंगे। आप इसको मिट्टी के दिए में भी रख सकते हैं या जो तांबे या पीतल के दिए आते हैं उनमें भी आप इसको जला सकते हैं। तो देखिए इस तरह से गोल करके नीचे से और हम किसी भी दिए में इसको रख के और आसानी से जला सकते हैं। जब बाती बढ़ानी होगी तो भी ये बहुत आसानी से बढ़ जाएगी। तो इस तरह बहुत ही अच्छी रुई की बाती, जो लोग रुई की बाती ही जलाना पसंद करते हैं वो इस तरह की बाती बना सकते हैं। तो एक तो ये तरीका है akhand jyot की लंबी बाती बनाने का। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। तो देखिए अगर आप कलावे की बाती बनाना चाहते हैं तो पहले हम कलावा ले लेंगे। आपको जितनी मोटी बाती बनानी है ना उतना आप कलावा ले सकते हैं। यहाँ पर मैं कलावे के देखिए डबल मैंने यहाँ पर कलावा ले लिया है और डबल कलावा मैंने कितना लिया है मैं आपको एक बार माप के दिखा देती हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर देखिए ये एक हाथ होता है, एक हाथ, दो हाथ और थोड़ा सा एक्स्ट्रा यानी सवा दो हाथ तक का मैंने ये कलावा लिया है। अब देखिए इस कलावे के एक हिस्से को हम किसी को भी पकड़ा देंगे तो आप कहीं पे उलझा सकते हैं या कोई और हेल्प के लिए है तो आप उसको पकड़ा सकते हैं। और दूसरे सिरे से हमें इसमें बल लगाना शुरू करना है, हमें इसे बटना है। जैसे हम बाती बनाते हैं ना, बटते हैं, बल चढ़ाते हैं जैसे, बिल्कुल उसी तरह से। तो इस तरह से हम देखिए इसे बटना शुरू कर देंगे। हमें इस पर बहुत सारे बल चढ़ाने हैं, तो आप देखिए जैसे भी आप बल चढ़ा सकते हैं वैसे आप चढ़ा लें। एक ही दिशा में हमें बल चढ़ाने हैं, ये नहीं है कि कभी इस दिशा में बल चढ़ा दिए कभी उस दिशा में, नहीं, हमें एक ही दिशा में बटना है। और इसको हमें कम से कम एक दो मिनट तक बटते रहना है, बिल्कुल भर जाना चाहिए धागा, बिल्कुल टाइट हो जाएगा तब तक हमें इसे बटना है। और देखिए akhand jyot के लिए खड़ी बाती कैसे बनाई जाती है स्टैंड वाली, उसका वीडियो इससे पहले चैनल पर आ चुका है, तो आप उन्हें भी एक बार जरूर देखें। उसमें मैंने रुई की और कलावे की दोनों खड़ी बातियां बनानी बताई है और इस वीडियो में मैं लंबी बाती बनाना बता रही हूँ, क्योंकि बहुत लोग हैं जो लंबी बाती जलाना पसंद करते हैं और बहुत लोग खड़ी बाती जलाना पसंद करते हैं। तो जैसी भी बाती आपको ठीक लगे आप उस तरह की बाती बना सकते हैं akhand jyot जलाने के लिए। तो देखिए ये यहाँ पर हम बटना शुरू कर देंगे और बिल्कुल जब ये भर जाएगा तब देखिए हम दोनों सिरों को मिला देंगे। तो दूसरे सिरे को भी हम हाथ में लेंगे, बीच से हमें बिल्कुल पकड़ना है और दोनों सिरों को हमें मिला देना है। अब दोनों सिरों को इस तरह से मिला के और बाती को हम छोड़ देंगे। तो देखिए इसमें अपने आप ही बल आ जाएंगे। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी बाती बन जाएगी। इस तरह से akhand jyot की बाती बन जाती है। तो देखिए मोटाई आपको जितनी लेनी है बाती की, जितनी आपकी जोत में जो स्टैंड होता है ना उसमें जितना होल है उस हिसाब से आप मोटाई ले सकते हैं। जैसे मैंने दो ये डबल धागे में लिया है, आप तीन धागे ले सकते हैं, चार धागे इस तरह से ले सकते हैं कलावे के, और इसी तरह से आप बातियां बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो बातियां बनाई हैं और देखिए इस तरह से हम akhand jyot जला देते हैं। फिर ये बाती लगाकर ही मैंने ये दिया जलाया है। तो देखिए इस तरह से आप बहुत आसानी से घर पर ही akhand jyot के लिए लंबी बाती बना सकते हैं, जिसकी मोटाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। बाजार की जो बातियां आती हैं वो थोड़ी पतली आती हैं, तो आप अपने हिसाब से बना लीजिए। और देखिए akhand jyot कैसे जलाई जाती है, akhand jyot का ध्यान कैसे रखा जाता है, कार्बन कैसे हटाते हैं, ज्योत कैसे बढ़ाते हैं, इन सभी का वीडियो चैनल पर आ चुका है। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उस वीडियो को भी एक बार जरूर देखना। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।